नमस्कार दोस्तों, फिर से एक नए video में सबका स्वागत है। दोस्तों आज की इस video में हम बात करने वाले हैं R T E. आप सभी जानते हैं R T E यानी कि एक ऐसी योजना है, मतलब कि राइट टू एजुकेशन, ऐसी एक योजना है जिसके तहत पहली से आठवीं तक की जो स्कूल है, मतलब कि सभी जो स्कूल है प्राइवेट स्कूल, इसमें जो है यहाँ पर फ्री में शिक्षण मतलब एजुकेशन यहाँ पर दिया जाता है। इसका टोटल खर्च जो है यहाँ पर पूरी गवर्नमेंट देती है। दोस्तों यहाँ पर एक बात बता दूँ कि ये जो फ्री में एडमिशन है यहाँ पर सभी को नहीं मिलता, मतलब इसके लिए कुछ कंडीशंस है, जैसे कि अगर पेरेंट्स का इनकम यहाँ पर एक लाख से ज़्यादा है तो उनको यहाँ पर ये एडमिशन्स नहीं मिलता। और उसके बाद अगर पेरेंट्स किसी गवर्नमेंट जॉब में है तो वो आप इनको यहाँ पर ये लाभ नहीं मिलता। मतलब जो गरीब लोग हैं, जो गरीब पेरेंट्स है, दुर्बल आर्थिक और दुर्बल गट के जो लोग हैं, इनके लिए यहाँ पर ये एडमिशन फ्री में दिया जाता है। मतलब सभी स्कूलों में जो है यहाँ पर फिफ्टी ट्वेंटी फाइव परसेंट जो वैकेंसी यहाँ पर रहती है इन बच्चों के लिए, मतलब कि फ्री में एडमिशन उनको यहाँ पर दिया जाता है। दोस्तों इसी के बारे में आज बहुत बड़ी अपडेट यहाँ पर फिर से आई है, बहुत मतलब कि Good News यहाँ पर आई है R T E के बारे में, वो डिटेल हम इस video में जानने वाले हैं। चलिए फिर video को बिना देर के दोस्तों यहाँ पर स्टार्ट कर लेते हैं। और दोस्तों मेरी एक रिक्वेस्ट है, अगर चैनल पर पहली बार आया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना है, और जिन्होंने भी यहाँ पर सब्सक्राइब किया हुआ है उनको thank you so much दिल से, और ऐसे ही सपोर्ट बनाए रखना। चलिए फिर हम video को अभी स्टार्ट कर लेते हैं। सो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं जो न्यूज़ है महाराष्ट्र टाइम में आई है, तीस जून दो हज़ार बाईस की अपडेट है। और इसमें बताया गया है कि R T E admission प्रवेश मतलब कि R T E प्रवेशांचा वयोगट तीन ते अठरा वर्ष करण्याची मागणी। मतलब इससे पहले जो तो यहाँ पर R T E में प्रवेश लेने की मतलब कि पहली में यहाँ पर फ्री में एडमिशन लेना पड़ता है, तो आठवीं तक जो है यहाँ पर फ्री होता है। बट अभी जो है यहाँ पर फिर से इसमें मांग किए जा रहे हैं कि जो तीन साल से मतलब कि जब नर्सरी में आपका बच्चा जाता है तभी से उसको R T E में एडमिशन मिले, तो अठारह साल मतलब कि बारहवीं तक उसको यहाँ पर शिक्षा फ्री में मिलनी चाहिए। ये इस तरह की यहाँ पर मांग कर दी जा रही है। तो आगे हम यहाँ पर डिटेल में जान लेते हैं। सो दोस्तों यहाँ पर बताया जा रहा है कि ये जो शिक्षण हक का कायदा है, मतलब कि खाजगी स्कूलों में भी जो प्राइवेट स्कूल है इसमें भी जो यहाँ पर फ्री में एडमिशन यहाँ पर दिया जाता है R T E के थ्रू, तो इनके जो एज क्राइटेरिया होता है तो ये जो है यहाँ पर बढ़ाए दिए जाए, इस तरह की मांगनी जो है यहाँ पर अखिल भारतीय समाजवादी शिक्षण हक का जो है इनकी जो सभा है इन्होंने यहाँ पर केंद्र सरकार की तरफ की है कि यहाँ पे R T E प्रवेश की जो एज क्राइटेरिया यहाँ पर तीन से अठारह साल तक कर दिया जाए, इस तरह से उनके यहाँ पर मांग की है। मतलब अब तक जो है यहाँ पर पहली में एडमिशन लेने के लिए छः साल का आपका बच्चा चाहिए, तभी R T E में वो फर्स्ट में यहाँ पर एडमिशन ले सकता है और वो आठवीं तक वो फ्री रहता है। बट यहाँ पर मांग की जा रही है कि जब बच्चा तीन साल का ही हो, मतलब कि जब नर्सरी से वहाँ पर स्टार्ट होता है उसका एजुकेशन, तब से ही उसको R T E में यहाँ पर फ्री में एडमिशन मिले, ये यहाँ पर मांग कर दी जा रही है। तो दोस्तों ये बहुत बड़ी Good News है आप लोगों के लिए। अगर ऐसा हो जाता है तो आपका जो बच्चा है वो नर्सरी से ही यहाँ पर फ्री में किसी भी स्कूल में, मतलब प्राइवेट स्कूल में, इंग्लिश मीडियम हो, मराठी मीडियम हो या फिर हिंदी मीडियम हो, सभी स्कूल में वो यहाँ पर पढ़ सकता है।
सो दोस्तों, ये मांगनी यहाँ पर जो शिक्षण हक्क सभा है इन्होंने केंद्र सरकार की तरफ किया हुआ है और उन्होंने यहाँ पर ये भी बताया अगर विधेयक मांडण्याबाबत आणि आरटीईची व्याप्ती वाढवण्याबाबत ठोस कार्यवाही न केल्यास पालक आणि विद्यार्थ्यांना सोबत घेऊन आंदोलन करण्याचा इशारा सभेचे कार्याध्यक्ष डॉक्टर शरद जावडेकर यांनी दिला है। मतलब उनका यहाँ पर कहना है अगर ये प्रस्ताव के बारे में उन्होंने सही से निर्णय मतलब कि सही से डिसीजन अगर उन्होंने नहीं लिया तो यहाँ पर साफ साफ सभी पेरेंट्स, स्टूडेंट्स और जो भी एक सभा के जो कार्याध्यक्ष है शरद पवार जी, डॉक्टर शरद पवार जी, इन्होंने डॉक्टर शरद जावड़ेकर इन्होंने यहाँ पर बताया है कि सीधा जो है यहाँ पर आंदोलन करने में आ जाएगा। मतलब इसके बारे में अगर सही से डिसीजन यहाँ पर नहीं लिया गया है तो यहाँ पर साफ साफ जो सभा के कार्याध्यक्ष है डॉक्टर शरद जावड़ेकर इन्होंने यहाँ पर बता दिया है कि आंदोलन यहाँ पर कर दिया जाएगा। और ये जो मांग है दोस्तों, इसकी जो निवेदन है, जो प्रस्ताव है, इन्होंने मतलब जो सभा सभा का जो अध्यक्ष है जो डॉक्टर जावड़ेकर, उसके साथ साथ जो है यहाँ पर सुरेखा खरे, दादा साहेब सोनवणे, साधना शिंदे, सध्या जावड़ेकर, नवनाथ अरण, अबिद शेख, दीपक वायड़ और जो है पेरेंट्स, ये सभी जो है यहाँ पर शिष्टमंडल ने जो है मतलब सभी जो ये जो टीम है तो इन्होंने यहाँ पर जो जिलाधिकारी है इनकी तरफ ये प्रस्ताव यहाँ पर दाखिल कर दिया है। तो अब देखते हैं हम बाद में इसके ऊपर क्या डिसीजन होता है, मतलब यहाँ पर आपकी जो मांग है पूरी होती है या नहीं, मतलब कि तीन साल से अठारह साल तक की जो यहाँ पर मांग है आरटी के बच्चों को यहाँ पर मिलती है या नहीं। तो दोस्तों आप इस चैनल पर बने रहिएगा क्योंकि जैसे ही अपडेट आ जाती है कि ये जो नियम है यहाँ पर लागू हो गया है वैसे मैं आपको चैनल के ऊपर बता दूंगा। अगर ये चीज़ हो जाती है तो आपके लिए बहुत अच्छी Good News दोस्तों यहाँ पर ये होने वाली है। दोस्तों आप क्या चाहते हो, मतलब कि आप भी चाहते हो कि तीन से अठारह साल तक जो है आरटी मतलब कि ये जो नियम है यहाँ पर लागू कर दिया जाए, तो आप कमेंट करके अवश्य बताइए और ये वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए कीजिए। फिर मिलेंगे ऐसे ही अपडेट के साथ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।